नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में स्थित IET_DAVV कॉलेज की फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। मतलब इस कॉलेज का आज हम रिव्यू करने वाले हैं। तो इंदौर के S G S I T S college के बाद M P D T counselling में बच्चे सेकंड नंबर पर जो है इस कॉलेज को डालते हैं। बीटेक कोर्स के लिए काफ़ी अच्छा कॉलेज माना जाता है। तो बीटेक के अंदर अगर आप देखेंगे तो इसमें जो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में साठ सीटें हैं, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के अंदर एक सौ बीस सीटें हैं, ई आई ब्रांच है जिसके अंदर साठ सीटें हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर एक सौ बीस सीटें हैं। इसके अलावा ई टी एक ब्रांच है जिसमें एक सौ बीस सीटें आपको देखने को मिलेंगी और सिविल इंजीनियरिंग के अंदर साठ सीटें हैं। तो टोटल जो है पाँच सौ चालीस सीटें जो है जिसमें इंजीनियरिंग ये टोटल की कैपेसिटी है अलग-अलग ब्रांचों के अकॉर्डिंग। कॉलेज की अगर हम बात करें तो कॉलेज जो है भंवरकुआं से होते हुए तेजाजी नगर की साइड अगर आप जाएंगे तो आसाराम चौराहा है, वहाँ से थोड़ा सा आगे अगर आप चलेंगे तो आपको जो है लेफ्ट साइड में ये कॉलेज देखने को मिलेगा। कॉलेज का गेट बिल्कुल रोड पे ही है, जैसे ही आप एंटर करेंगे तो आपको जो है एक टेम्पल देखने को मिलेगा और जैसे ही आप अंदर चलते जाएंगे तो आपको एक बोर्ड देखने को मिल जाएगा जिसमें अलग-अलग ब्लॉक में अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं। जैसे कि ए ब्लॉक के अंदर मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है, इसके अलावा अगर हम बी ब्लॉक की बात करें तो सी एस डिपार्टमेंट है, वहीं फैकल्टी बैठती है, वहीं लैब्स हैं। तो अलग-अलग डिपार्टमेंट जो है बना रखे हैं और उसके अकॉर्डिंग जो है अलग-अलग स्टूडेंट जो है अलग-अलग क्लासेस में जाते हैं। तो जैसे कि आप सामने देख पा रहे होंगे डी ब्लॉक है जिसमें जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट बना हुआ है और सभी लैब्स हैं, लैब सभी टाइप्स की लैब्स की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। मतलब वर्ल्ड क्लास लैब की आपको फैसिलिटीज़ देखने को मिलेगी। जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जो भी जितनी भी, अ, सब्जेक्ट हैं उससे जुड़ी हुई क्लासेस देखने को मिलेंगी। इसके अलावा मैकेनिकल की अगर हम बात करें तो मैकेनिकल के अंदर जितनी भी सब्जेक्ट्स हैं उन सभी सब्जेक्ट्स की जो है आपको क्लासेस देखने को मिलेगी, वर्कशॉप देखने को मिलेगी जो कि फर्स्ट ईयर का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है और मैकेनिकल का तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट माना ही जाता है। बाकी अगर हम बात करें कैंपस जो है बहुत क्लीन कैंपस है, ग्रीन कैंपस है बाकायदा, और इंदौर के बीचों बीच जो है ये कैंपस बना हुआ है। और कॉलेज की अगर हम बात करें तो ये जो कॉलेज है ये इस्टेब्लिश्ड हुआ था 1996 में, तो काफ़ी पुराना कॉलेज जो है इंदौर में माना जाता है। और फैकल्टीज़ को लेके, तमाम चीज़ों को लेके, फैसिलिटीज़ को लेके जो है काफ़ी अच्छा कॉलेज है। बाकी इसमें एडमिशन कैसे मिलेगा, इसमें जो है मैं आपको लास्ट में पूरी प्रोसीजर के बारे में बताऊंगा। देखिए डीईटी की काउंसलिंग के थ्रू ही तो मिलना है और जे डबल ई के थ्रू ही जो है आपको एडमिशन मिलेगा, बिना जे डबल ई के इसमें एडमिशन नहीं मिलने वाला। सबसे पहले हम प्लेसमेंट की बात कर लेते हैं कि इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज क्या है और एवरेज पैकेज क्या है। तो इस कॉलेज का जो हाईएस्ट पैकेज है मैंने नेट और सोर्सेज के द्वारा निकाला तो छप्पन लाख का जो है इसका हाईएस्ट पैकेज है। और एवरेज पैकेज की अगर हम बात करें तो छः से सात लाख का इसका एवरेज पैकेज है, जो कि काफ़ी अच्छा कॉलेज माना जाता है। ये कॉलेज जो है DAVV यूनिवर्सिटी का ही सेल्फ फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूट्स है। और स्पोर्ट्स की अगर हम बात करें तो सभी टाइप्स की स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। अंदर ही जो है कैंपस के अंदर आपको जैसे कि क्रिकेट का ग्राउंड देखने को मिलेगा, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, मतलब इंडोर आउटडोर तमाम तमाम तरीके के जो है स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। और इंटर कॉलेज जो है स्पोर्ट्स भी खेले जाते हैं, तो बच्चे जो है दूसरे कॉलेज में भी जाते हैं और जीत के आते हैं बेसिकली।
तो अगर आप जो है स्पोर्ट्स में रुचि रखते हैं तो डेफिनेटली जो है आप एक राइट कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं। अब हम फ़ीस की बात करने वाले हैं कि इस कॉलेज में फ़ीस कितनी लगने वाली है बीटेक के अंदर। तो बीटेक के अंदर अगर हम बात करें तो फर्स्ट सेमेस्टर में आप मान के चलिए अराउंड आपको जो है चवालीस हज़ार रुपये जो है फ़ीस देना होगी एक सेमेस्टर में, और फिर सेकंड सेमेस्टर में जो है आपको अड़तीस हज़ार के समथिंग लगने वाला है। और गर्ल्स एंड बॉयज़ के लिए जनरली सेम ही है, थोड़ा बहुत जो है हज़ार दो हज़ार रुपये का अंतर है, बाकी सेम फ़ीस आपको लगने वाली है। मतलब आप ये मान के चलिए पचहत्तर से अस्सी हज़ार के फ़ीस आपको फ़ीस और फ़ीस लगेगी सिर्फ इसमें, बस फीस वगैरह इसमें इंक्लूड नहीं है। बाकी हॉस्टल का और इन सब चीज़ों का चार्जेस जो है अलग से है। कॉलेज में जो है बॉयज़ एंड गर्ल्स हॉस्टल दोनों हैं, उसको बी यू भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो मैं पूरा आपको कैंपस जो है विजिट करा रहा हूँ। देखिए कितना अच्छा कैंपस बना हुआ है और हर एक बच्चे का ख्वाब होता है कि जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, जैसे कि जी एस की अगर हम बात करें या अगर हम बात करें डी ए वी बी या एम I T S की अगर हम बात करें या जबलपुर इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें, तो इन कॉलेज से जो है बच्चा बी टेक करे। लेकिन इन सभी कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए जे डबल ई मेन्स में अच्छा परसेंटाइल लाना होता है, तभी जो है एडमिशन मिलता है। कॉलेज के अंदर रेगुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, जितनी भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हैं, बहुत सारे सर्टिफिकेशन कोर्सेस आप कर सकते हो एन पी टी एल वगैरह के, और आई I T से जो है इनके टाई अप होते हैं। तो सभी टाइप्स के जितने भी इवेंट्स होते हैं, जितने भी आपकी टेक्निकल एक्टिविटीज़ होती हैं, तमाम तरीके की एक्टिविटीज़ होती हैं। क्योंकि डी ए वी यूनिवर्सिटी इंदौर की काफ़ी फेमस यूनिवर्सिटी है और उसी का सेल्फ फाइनेंसिंग ये इंस्टीट्यूट्स है, तो काफ़ी पुराना इंस्टीट्यूट्स है जैसे कि मैंने बताया। और आप सामने आप देखेंगे सी एस सी डिपार्टमेंट जो कि बी ब्लॉक में बना हुआ है। तो जब आप कॉलेज में जाएंगे तो आप जो है बेसिकली जैसे कि बी ब्लॉक में जाएंगे तो ऑटोमेटिक जो है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में आप पहुंच जाएंगे और किसी से भी वहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि मुझे इस ब्लॉक में जाना है। अलग-अलग ब्लॉक अलग-अलग जगह बने हुए हैं और अंदर ही जो है आपको सभी क्लासेस और लैब्स और तमाम तरीके की सभी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी ब्लॉक्स में ही। और वहीं जो है फैकल्टी सिटिंग करती है, अलग-अलग फैकल्टी के रूम्स बने हुए हैं, जैसे मैंने बताया अलग-अलग फ्लोर्स पे अलग-अलग चीज़ें हैं। तो कितना अच्छा कैंपस है, अंदर ही जो है आप देख पा रहे होगे पेड़ पौधे लगे हुए हैं और यहीं पे बैठकर आपको पढ़ सकते हैं, लंच कर सकते हैं आप। और बाकी हॉस्टल का अलग एरिया है। कॉलेज जो है जैसे बहुत एकड़ में ये बड़ा फैला हुआ है, जैसे मैंने आपको बताया खंडवा रोड पे ये कॉलेज स्थित है। तो काफ़ी बड़े एकड़ में जो है ये पूरा कैंपस फैला हुआ है और जैसे मैंने बताया नेट क्लीन एंड ग्रीन जो है कैंपस है। और इसके अलावा अगर हम बात करें जैसे कि सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो ई ब्लॉक में सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट बना हुआ है। सिविल इंजीनियरिंग के अंदर भी आपको जियोटेक, इन्वायरमेंटल की लैब्स, इसके अलावा जो है जैसे कि स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की लैब्स देखने को मिल जाएगी। तो तमाम तरीके की लैब्स की फैसिलिटीज़ अवेलेबल है और मैकेनिकल की सेम लैब है। सेंट्रल लाइब्रेरी है, तो यहाँ पे अगर आप जैसे कि हॉस्टल में रहते हैं गर्ल्स एंड बॉयज़, तो लाइब्रेरी जो है आपके लिए ओपन रहती है, आप नाइट में भी बैठ के पढ़ सकते हैं, दिन में भी बैठ के पढ़ सकते हैं। बाकी जो है हॉस्टल की फैसिलिटीज़ है गर्ल्स एंड बॉयज़ के लिए, तमाम जितने भी हॉस्टल्स हैं अलग-अलग जो है टाइप्स के हॉस्टल उनके नाम हैं, तो सभी टाइप्स के हॉस्टल आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ मेस की फैसिलिटीज़ भी है, खाना वगैरह और रहना सभी अच्छा है कैंपस के अंदर ही। और पर्टिकुलर जो है जितने भी जो हॉस्टल्स हैं उनके नाम हैं बॉयज़ हॉस्टल्स के और गर्ल्स हॉस्टल के, तो आप जाके विजिट कर सकते हैं। जैसे कि आप, आपका एडमिशन हो जाता है, फाइनल एडमिशन हो जाता है, तो उनका एक बेसिक प्रोसीजर होता है, उसको आप फॉर्म फिल कीजिए और then आप फर्स्ट जो भी आपका जिसी भी, भी इसका उनका क्राइटेरिया होगा हॉस्टल में सिलेक्शन के लिए, उसके अकॉर्डिंग आपको हॉस्टल मिल जाएगा। बाकी लिमिटेड सीटें होती हैं हॉस्टल के अंदर भी, है ना, तो आप हॉस्टल भी ले सकते हैं। और जैसे मैंने बताया बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए हॉस्टल है और काफ़ी सेफ़ एरिया है, गार्ड्स वगैरह तमाम तरीके, पूरा कैंपस में कैमरे लगे हुए हैं, गार्ड्स हैं, तो बाकायदा सभी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो एक अच्छा कॉलेज माना जाता है, जैसे मैंने आपको बताया इंदौर में आप सेकंड नंबर पे बोल सकते हैं कॉलेज इसको S G S I T S के बाद, जो बच्चों की चॉइस होती है अधिकतर, उसी के अकॉर्डिंग मैं ये सब चीज़ें बता रहा हूँ। बाकी जैसे आप कैंपस का अंदर का भाग भी देख पा रहे होगे कि कैंपस में इस टाइप से जो है पूरा ये गैलरी एरिया है, और ये देख पा रहे होगे आप जैसे कि सामने हॉस्टल देख पा रहे होगे, है ना, अलग-अलग नाम से हैं हॉस्टल। बाकी कॉलेज में सभी टाइप्स की एक्टिविटीज़ होती हैं, स्टूडेंट्स के क्लब्स बने हुए हैं, कल्चरल एक्टिविटीज़ जो है परफॉर्म होती है, बाहर से जो है सिंगर वगैरह आते हैं, परफॉर्मेंस देते हैं, है ना, एनुअल फंक्शन वगैरह जो होता है उसकी अगर हम बात करें तो ये सभी चीज़ें हैं। और बाकी फिर अब हम लौट रहे हैं कैंपस को विजिट करके, और जैसे आप देख पा रहे होगे ये जो है आउट एरिया है। एडमिशन के लिए जो है एम पी डी टी काउंसलिंग के थ्रू ही जो है आपको एडमिशन मिलेगा कॉलेज में, जे डबल ई के परसेंटाइल बेस पे, ट्वेल्थ के बेस पे नहीं मिलेगा। जे डबल ई में जितना अच्छा परसेंटाइल होगा आपको उतनी अच्छी ब्रांच मिलने वाली है। तो होप आप इस चीज़ को समझ पाए होंगे। काउंसलिंग के बारे में मैं आपको ऑलरेडी जो है इस यूट्यूब चैनल पर इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, तो इस यूट्यूब चैनल से आप जुड़ जाइए और जो भी इन्फॉर्मेशन जानना चाह रहे हैं nine one seven nine one seven six double five four पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आगे बहुत सारे वीडियो के कॉलेज के मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराता रहूँगा। Thank you for watching this.